दुनिया में कोई भी चीज़ कितनी भी कीमती क्यों ना हो, लेकिन हम प्लांट लवर के लिए ना प्लांट के साथ रहना, प्लांट के साथ समय बिताना और उसकी केयर करना, इससे कीमती कुछ भी नहीं है। हेलो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है ना वो है बरसात में इन पौधों को बाहर ना रखें। इन ज़रूरी बातों का अगर जो आप ध्यान रखेंगे ना तो आपके पौधे कभी भी ख़राब नहीं होंगे, क्योंकि बारिश का जो मौसम होता है वो सभी पौधों को बहुत ही पसंद होता है और बारिश का पानी बहुत सारे पौधों के लिए ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है। लेकिन कुछ ऐसे पौधे होते हैं या बारिश के पानी से वो पौधे बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो आज मैं कुछ ऐसे प्लांट लेकर आई हूँ जिनको अब मैं बताने वाली हूँ कि कौन से पौधे को बारिश का पानी पसंद होता है और कौन से पौधे को बारिश का पानी पसंद नहीं होता है। तो चलिए फटाफट से जान लेते हैं। सबसे पहला जो प्लांट है वो है ये Brahmni. Brahmni का जो पौधा है इसे बारिश का पानी बहुत ही ज़्यादा पसंद है। इसको जितनी भी पानी दे दीजिए ये पौधा बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाला है। और तो और ये, ये मिट्टी में भी लग जाती है और पानी में भी बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। तो इस पौधे को आप ज़रूर लगाएं क्योंकि इन पौधों को बारिश का पानी बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है। और दूसरा पौधा है ये है hibiscus. Hibiscus की कोई सी भी वेराइटी हो, हाइब्रिड हो या फिर देसी वाली हो, hibiscus का पौधा बारिश के मौसम में बहुत ही अच्छी ग्रोथ करता है और इसमें फ्लावरिंग भी पूरी भर भर के होती हैं। तो बारिश का पानी में जो नाइट्रोजन या फास्फोरस जितने भी मिनरल हैं सभी इसके लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसमें इसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी निखर कर आती है। और अगला पौधा है ये है croton. Croton की जितनी भी वेराइटी है ना इसे बारिश इतनी ज़्यादा पसंद नहीं है। हाँ, थोड़ी सी बारिश का पानी मिल जाए तो ये पसंद करता है, लेकिन अगर जो ओवर वाटरिंग होने लग जाती है ना तो ये पौधा ग्रोथ नहीं कर पाता है, इसकी रूट गलने लग जाती है। थोड़ी थोड़ी पानी मिलती रहे बारिश का, बस छिड़काव होता रहे तब सही है, लेकिन ओवर वाटरिंग से इस पौधे को हमेशा से बचाएं। ऐसे जगह रखें जहां आप खुद ही इसको वाटरिंग करें, अपने आप बारिश का पानी इसे ना मिले और अपने आप मिलेगा तो पौधा ओवर वाटरिंग से ये पौधा आपका ख़राब हो सकता है। तो इन पौधों को ना बारिश के मौसम में थोड़ा सा बचाएं ओवर वाटरिंग से। और अगला पौधा है ये है caladium. Caladium की जितनी भी वैरायटी है ना सभी को आप बारिश में रख सकती हैं, ये ओवर वाटरिंग से ख़राब नहीं होता है। जबकि ये पौधा बल्ब नुमा होता है, ये बल्ब से ग्रो किया जाता है, इसके नीचे ट्यूबर होते हैं, वो गलने का डर होता है, लेकिन उसका भी बचाव है कि प्लांटर को ना अच्छी तरीके से मिट्टी से फिल कर दें ताकि इसमें पानी ज़्यादा जमा ना हो और इसके बल्ब गले नहीं, तो ये बारिश का पानी बहुत ही आसानी से झेल जाता है। और अगला पौधा है यह है jade. Jade वैसे तो बहुत ही सपोर्टिव प्लांट होता है, बहुत ही अच्छी से ग्रोथ भी करता है बारिश के टाइम पे, लेकिन इस पौधे को भी ओवर वाटरिंग से बचाएं क्योंकि ये पौधा जब ओवर वाटरिंग हो जाती है ना तो नीचे इसकी रूट गल जाती हैं और ये पौधा ख़राब हो जाएगा। इसलिए जब भी बारिश का मौसम आए, सीज़न आए, तो इसके जो प्लांटर होते हैं उसको अच्छी तरीके से मिट्टी से फिल कर दें।
मिट्टी से फिल कर देने से ये होता है कि इसमें ज़्यादा पानी रुकेगी नहीं और ऊपर से जो भी बारिश का पानी इस, इस पर छिड़काव होगी उससे वो ग्रोथ होगा और ओवर वाटरिंग से भी पौधा बच जाएगा। और अगला पौधा है ये है cannalily. Cannalily की ये जो वैरायटी है ना आजकल बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है, तो इस वैरायटी को भी अगर अभी तक आप नहीं ग्रो किए हैं तो आप ग्रो कर लीजिए। और इस पौधे को भी थोड़ा बारिश के पानी से आप बचा लें, क्योंकि ओवर वाटरिंग से ये पौधा हमेशा से ही ख़राब होता है, क्योंकि ये भी ट्यूबर से ग्रो होता है। अगर आप नहीं हटा सकती हैं तो इसके प्लांटर को मिट्टी से अच्छी तरीके से फिल कर दें। और अगला पौधा है ये है aparajita. Aparajita rough and tough plant होता है, बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। और एक पौधा आप अपने गार्डन में ग्रो कर लीजिएगा ना तो ये पौधा आपके गार्डन से कहीं नहीं जाने वाला है और बहुत ही आसानी से ये बारिश में ग्रो करता है और फ्लावरिंग भी भर भर के होती है। और अगला पौधा है ये है Lotus. Lotus की जितनी भी वैरायटी है ये बारिश में बहुत ही आसानी से रह जाता है और बहुत ही अच्छी तरीके से बारिश के मौसम में ये ब्लूमिंग भी करता है। तो अगला पौधा है ये है defenbechia. defenbechia को भी जो बारिश का पानी होता है ना उसे पसंद नहीं होता है। हाँ, बारिश का पानी इकट्ठा करके इसके पत्तों पे आप छिड़काव कर सकती हैं, जिससे ये मिनरल्स या फिर नाइट्रोजन वगैरह ये ले सकते हैं। लेकिन इसे खुला बिल्कुल भी बारिश के मौसम में ना रखें, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है। और अगला पौधा है ये snake plant. Rough and tough snake plant को भी आप बारिश के मौसम में खुला छोड़ सकती हैं, बहुत ही आसानी से ग्रो कर जाता है। लेकिन इसके जो सेंटर में जो पॉप्स होते हैं वहाँ पर पानी जमा होने की वजह से ये गल जाता है। और अगला पौधा है ये है mogra. mogra बारिश के टाइम पे भर भर के फ्लावरिंग करती है। ये बारिश के टाइम पे इसे किसी प्रकार का खाद ना दें तब भी ये पौधा बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है और अपने गार्डन में खुशबू बिखेरता रहता है। इसकी फ्लावर बहुत ही खुशबूदार होती है जो आपके गार्डन को चार चांद लगाती रहती है और इस टाइम पे इसकी पौधे की ग्रोथ ना डबल हो जाती है। तो बारिश के टाइम पे इस पौधे को बिल्कुल खुला आप छोड़ सकते हैं। अगला पौधा है ये है drecena. महात्मा drecena की जितनी भी वैरायटी है या फिर drecena की जितनी भी वैरायटी है आप बिल्कुल इसे खुले बारिश में छोड़ सकती हैं। बारिश का पानी इन पौधों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, लेकिन ये है जो ना इस टाइम पे फंगस वगैरह का डर होता है, तो थोड़ा थोड़ा आप नीम ऑयल छिड़काव या फिर आप फंजीसाइड का छिड़काव करते रहिए ताकि ये पौधे में कीड़े मकोड़े ना लगें और आपके पत्ते स्वस्थ और चमकदार बने रहें। तो इन पौधों को भी आप बिल्कुल खुले बारिश में छोड़ सकते हैं। अगला पौधा है ये है रियो। रियो का जो पौधा होता है ना, इसको तो बारिश का मौसम पसंद होता है, लेकिन इसके प्लांटर में अगर पानी जम गया ना, पानी का ठहराव हो गया तो ये पौधा गलने का डर होता है, क्योंकि ये पौधा बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है। जितनी भी वैरायटी है रियो की ना, बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाती है। तो प्लांटर का आप ध्यान रखिएगा कि इसमें ना बारिश का पानी रुके नहीं, इसका ड्रेनेज क्लियर रखिएगा। और अगला पौधा है ये है cactus.
cactus की जितनी भी वैरायटी है सभी को बारिश के पानी से बिल्कुल बचाएं। ऐसे जगह रखें जहां बारिश के पानी इस पर बिल्कुल भी ना पड़े, क्योंकि cactus को पानी बहुत ही कम पसंद होता है और जितना कम पानी दीजिएगा उतनी अच्छे से ये ग्रो करता है। अगर ज़रा सा भी ओवर वाटरिंग हो गई तो ये पूरा का पूरा पौधा ही ख़राब हो जाएगा और आपके हाथ से ये निकल जाएगा। इसलिए इन पौधों को बारिश के मौसम में इसको बचा के रखें। और इसी तरीके से बहुत ही सेंसिटिव प्लांट होता है यह है succulent. Succulent की जितनी भी वैरायटी है ना, सभी को आप बारिश के मौसम में बचा कर रखें, क्योंकि इन पौधों पर अगर जो बारिश के पानी पड़ जाती है ना तो जहाँ जहाँ पानी पड़ती है वहाँ वहाँ वो गल जाता है। बारिश का ठहराव इन पौधों को बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है और बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है। और अगला पौधा है ये Rose. Rose को कौन नहीं जानता है। बारिश में ग्रोथ इसकी थोड़ी सी रुकी रहती है क्योंकि इस टाइम पे ना ओवर वाटरिंग का डर होता है, इसलिए प्लांटर को पूरी अच्छी तरीके से मिट्टी से भर दें ताकि इसके प्लांटर में जगह ना रहे और ओवर वाटरिंग ना हो। तो गुलाब के पौधों को केयर करते रहिए और फंजीसाइड का रेगुलर उपयोग करते रहिए। पंद्रह दिन में एक बार तो ज़रूर ही कर दीजिए ताकि इसमें के जड़ में फंगस वगैरह ना लहे रहे और आपका गुलाब का पौधा हमेशा से ही आपके गार्डन में यूं ही खिलखिलाता मुस्कुराता हुआ रहे, क्योंकि गुलाब का पौधा तो सभी को बेहद ही पसंद होता है। जहाँ इसमें कांटे भी होते हैं वहाँ ये पौधा सभी का फेवरेट भी होता है। अगला पौधा है यह है synghonium. Synghonium की जितनी भी वैरायटी है ना, सभी को आप खुले बारिश में रख सकती हैं, क्योंकि ये पौधा बारिश के मौसम में बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ करता है। लेकिन रेगुलर जैसा मैं बता रही हूँ, रेगुलर फंजीसाइड का छिड़काव बारिश के मौसम में करते रहिए, क्योंकि बारिश के मौसम में ना बहुत ज़्यादा कीड़े मकोड़े लगते हैं। और अगला पौधा है ये है .kalanchoo. Kalanchoo की जितनी भी वैरायटी है सभी को आप सेव करके रख लीजिए। इन पौधों पे बारिश का पानी बिल्कुल भी नहीं पड़ना चाहिए। बारिश का पानी पड़ते के साथ ही इसके पौधों में फंगस लग जाती हैं और वो ख़राब हो जाता है। और ये मार्केट में ना काफ़ी महंगे मिलते हैं नर्सरी में, तो इन पौधों को आप बचा कर ज़रूर रखिए, क्योंकि आप इतने सालों साल बचा रखें तो दो महीना बारिश में जब बचा लीजिएगा तो ये पौधा आपके गार्डन से कभी कहीं नहीं जाने वाला है और बहुत ही आसानी से ग्रो भी हो जाता है। कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। तो इसकी फ्लावर भी ना बहुत ही खूबसूरत होती है। इसकी चाहे देसी हो या हाइब्रिड, कोई सी भी वैरायटी हो ना, सभी बहुत ही सुंदर लगते हैं और बहुत ही प्यारे लगते हैं। देसी वाले की केयर थोड़ी कम करनी पड़ती है, वो बारिश का मौसम झेल जाता है, लेकिन जो हाइब्रिड वाला .kalanchoo होता है ना, वो बारिश बारिश का पानी बिल्कुल भी नहीं झेल जा पाता है। और अगला इसी तरीके से बहुत ही खूबसूरत flowering plant होता है, यह है zerbera. Zerbera की जितनी भी वैरायटी है ना, सभी बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है, लेकिन इन पौधों को भी ओवर वाटरिंग से बचाएं। जैसे ही ओवर वाटरिंग हो जाती है इन पौधों में तो इसकी रूट गल जाती हैं और ये पौधा देखते देखते पूरा ही ख़राब हो जाता है।
तो इन पौधों को अगर जो आप सेव करना चाहती हैं तो इन पौधों को बचा कर रखें ताकि आपका पौधा ओवर वाटरिंग से ख़राब ना हो। और कोशिश करें कि इसे छोटा से छोटा प्लांटर दें, या फिर अगर जो प्लांटर में बहुत ही बहुत बड़ा हो गया पौधा तो प्लांटर को अच्छी तरीके से मिट्टी से फिल कर दें ताकि प्लांटर में पानी रुके ही नहीं और पौधा आपके पास सालों साल यूं ही बना रहे, इस तरह से खूबसूरत खूबसूरत फ्लावर आपको देता रहे। और अगला पौधा है ये है begonia. Begonia की जितनी भी वैरायटी अगर जो आप सेव करके रखे हैं तो इन पौधों को भी बिल्कुल बारिश से बचा कर रखें, क्योंकि बारिश के पानी से ये पौधे ख़राब हो जाते हैं और पत्ते सारे गल जाएंगे, रूट गल जाएगी तो ये पौधा बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। अगर जो आप बचाना चाहते हैं इन पौधों को तो बारिश के पानी से इनको बचाएं तो सालों साल आपके गार्डन में यूं ही बना रहेगा और इसके पत्ते बहुत ही खूबसूरत होते हैं। और अगला पौधा है ये है Aglonima की वैरायटी। Aglonima की जितनी भी वैरायटी है ना, सभी को आप बारिश के पानी से बचाएं, क्योंकि बारिश का पानी इनके इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है। जैसे ही बारिश का पानी थोड़ा सा भी पड़ा तो ये गलना इस तरह से शुरू हो जाता है। तो बिल्कुल बारिश के पानी से बचाएं और इस टाइम पे ध्यान रखें कि जब इसकी मिट्टी सूख जाए अच्छी तरीके से ना, तभी आप इसमें वाटरिंग करें, क्योंकि ओवर वाटरिंग से ये पौधा हमेशा से ही ख़राब हो जाता है। और अगला पौधा है ये है polka dot. Polka dot भी बारिश के पानी में ख़राब हो जाता है, ग्रोथ अच्छी नहीं कर पाती है, क्योंकि इसकी रूट्स भी सेलो होती हैं और जो ख़राब हो जाती हैं ओवर वाटरिंग की वजह से। वैसे थोड़ा-थोड़ा बारिश का पानी इसे आप अलग से दे सकते हैं, लेकिन खुला बारिश के पानी इसको बिल्कुल ना दीजिए। और ये और अगला सभी का बहुत ही फेवरेट प्लांट होता है, ये है money plant. Money plant की जितनी भी वैरायटी है, पोथोज हो या फिर मनी प्लांट हो, जितनी भी वैरायटी है ना, सभी को आप बारिश के पानी में इस टाइम में बिल्कुल बाहर कर दें, क्योंकि बारिश का पानी इन पौधों को बहुत ही पसंद आता है और बहुत ही अच्छी से ग्रोथ भी करता है। आप देखेंगे जितना साल भर में ग्रोथ नहीं किया है ना, उतना ये दो महीने में ग्रोथ कर पाएगा। तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ करती है, फास्ट ग्रोथ करती है। इसीलिए मनी प्लांट जितने भी आप लगा रखें, पानी में लगा रखें या फिर मिट्टी में लगा रखें, सभी को फटाफट से उठाकर बाहर रख दीजिए ताकि इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से बारिश का पानी पड़े और ये इसकी ग्रोथ दुगनी तिगुनी हो जाए। और अगला पौधा है ये है guldaudi. Guldaudi भी आप बारिश के मौसम में रख सकती हैं, वैसा कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है, लेकिन इसमें फंगस लगने का डर थोड़ा सा ज़्यादा होता है। तो फंजीसाइड आप रेगुलर डालती रहेंगी ना तो ये पौधा आपके गार्डन में यूं ही हंसता खिलखिलाता और अच्छी तरीके से भर भर के फ्लावरिंग करता रहेगा। और अगर जो ज़्यादा प्लांटर में जगह है, मिट्टी कम है प्लांटर में, तो आप उसे ऊपर तक फिल कर दीजिए ताकि ज़्यादा पानी जमा ना हो और पौधा आपका यूं ही हंसता मुस्कुराता आपके गार्डन में हमेशा से ही फ्लावरिंग करता रहे, क्योंकि ये परमानेंट प्लांट है।
लेकिन अगर अभी तक आप इसकी कटिंग नहीं लगाए हैं तो फटाफट से कटिंग लगाना शुरू कर दीजिए, क्योंकि कटिंग लगाने का वीडियो तो मैं काफ़ी टाइम पहले डाल चुकी थी और वो पौधे भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर चुके हैं। अगर नहीं आप लगाए हैं तो फटाफट से लगा दीजिए, क्योंकि इसकी कटिंग लगाने का टाइम निकलता जा रहा है और जब कटिंग लगाइएगा नहीं तो ज़्यादा प्लांट आप कैसे तैयार कीजिएगा और जितनी ज़्यादा प्लांट होगी उतनी ही ज़्यादा फ्लावरिंग करेगा आपके गार्डन में। तो इन पौधों की कटिंग लगा दीजिए फटाफट से। और अगला पौधा है, ये है Amaryllis Lilly. Amaryllis Lilly की जितनी भी वैरायटी है, बहुत सारी वैरायटी होती है, तो सभी को आप खुला बारिश के मौसम में रख सकती हैं, क्योंकि ये बल्बनुमा प्लांट होता है। इस टाइम में इसकी पत्तियाँ की ग्रोथ बहुत होती है। इस टाइम में ना इसकी जो बल्ब होती हैं वो Divide भी होती हैं, तो अंदर से बहुत सारे छोटे-छोटे बल्ब बन जाते हैं और इसी टाइम पे इसकी ग्रोथ होती है। तो खुला बारिश में इसे आप रख सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, इसकी बल्ब भी नहीं गलती हैं और बहुत हार्डी प्लांट होता है। लेकिन हाँ, जिसमें ये पौधा लगा है उस प्लांटर की गुड़ाई बारिश के मौसम में ना करें। और अगला पौधा है, ये है बाल्सम या gulmenhdi भी कह सकते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत flowering plants होता है, लेकिन इसकी भी सेम कंडीशन है। ये बारिश को जितना पसंद करता है उतना ही ओवर वाटरिंग से ये डरता है। जैसे ही प्लांटर में ओवर वाटरिंग हुई, ये पौधा गलना शुरू हो जाता है और जितनी खूबसूरत आपको फ्लावर लग रहे हैं ना, उतनी जल्दी ही ये गलकर गिर जाता है। एक ही दिन में आप देखिए कि पौधा खड़ा है और ख़राब हो जाता है, क्योंकि इसको भी ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं पसंद होता है। तो प्लांटर को अच्छी तरीके से मिट्टी में भर दीजिए और खुले आसमान में इसको रख दीजिए। बारिश का पानी इस पौधे को बहुत पसंद आता है। और अगला प्लांट है, ये है jatropa. jatropa भी आप बारिश के मौसम में रख सकती हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन अगर जो आप इसकी कटिंग अभी तक नहीं लगाए हैं, वैसे मैं कटिंग का वीडियो बहुत सारा डाल चुकी हूँ, नहीं लगाए हैं तो आप फटाफट से इसकी कटिंग लगा दीजिए, क्योंकि इसी टाइम में इसकी कटिंग लगती है और आपके पास एक पौधे से बहुत सारे पौधे आप तैयार कर सकते हैं। और अगला पौधा है, यह है ixora. ixora इस टाइम पे बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करती है, बहुत ही प्यारा लगता है ये पौधा और इस टाइम पे इसकी ग्रोथ भी बहुत ही अच्छी होती है। इस टाइम पे इसे कोई किसी प्रकार का खाद नहीं दीजिएगा ना, तब भी ये पौधा भर भर के आपके गार्डन में यूं ही फ्लावरिंग करता रहेगा और आपके गार्डन में यूं ही हंसता मुस्कुराता खिलखिलाता रहेगा। और अगला प्लांट है, ये है Adenium. Adenium को बारिश के पानी से बिल्कुल बचाना चाहिए। अगर आपके पास जगह नहीं है इसे हटाने की, तो इसके प्लांटर को बिल्कुल ऊपर तक फिल कर दीजिए ताकि इसमें पानी ज़्यादा जमा ना हो और ये पौधा बिल्कुल सेफ रहे, क्योंकि ये पौधा में ना फंगस बहुत ही जल्दी लगती है। आपको पता भी नहीं चलेगा कि फंगस कब लग गई और फंगस लग जाती है और पौधा खड़ा खड़ा ही ख़राब हो जाता है।
तो इसे बारिश के पानी से बचाना बहुत ही ज़रूरी है। ओवर वाटरिंग से हमेशा से ही बचें, क्योंकि इन पौधों को पानी कम चाहिए और ज़रा सा ओवर वाटरिंग हो जाती है ना तो ये पौधा ख़राब हो जाता है। वैसे बारिश के मौसम में थोड़ा थोड़ा पानी इसको बारिश का मिले तब इसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है, क्योंकि मैं अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ कि जैसे ही इसको बारिश का पानी मिलते हैं ना, इसकी सारी पत्तियाँ खिल जाती हैं और सारे खुश हो जाते हैं और फ्लावरिंग भी अच्छी खासी होने लग जाती है। और अगला पौधा है ये है डायंथस। अगर जो आप पूरी गर्मी डायंथस को बचा कर रखे हैं तो इसे आप केयर करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि इसको ना बारिश का पानी बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है। जैसे ही बारिश का पानी इसे लगेगा तो ये पौधा बिल्कुल ख़राब हो जाता है। तो आप इसे ऐसे जगह रखें जहाँ बारिश का पानी बिल्कुल भी इसे टच ना कर पाए, क्योंकि बारिश से ना डायंथस बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है। और अगला पौधा है ये है rubber plant. Rubber plant indoor चलने वाला बहुत ही खूबसूरत पौधा होता है, लेकिन जैसे ही बरसात का मौसम आए, बारिश होना शुरू हो जाए तो इन पौधों को फटाफट से उठाकर बाहर रख दीजिए, क्योंकि बारिश के मौसम में इस पौधे की ग्रोथ दुगनी हो जाती है और बहुत ही अच्छी तरीके से चलती हैं। तो आप इसे इंडोर रखे हुए हैं, अच्छी बात है, लेकिन इस टाइम में बारिश का पानी इन पौधों को ज़रूर पिलाएँ ताकि अच्छे से ग्रोथ करें और पौधा आपके पास हेल्दी इस यूँ ही बना रहे। और अगला पौधा है ये है कोलियस। कोलियस भी बहुत ही सेंसिटिव प्लांट होता है, बारिश के पानी से ना तुरंत ही ख़राब हो जाता है। तो इन पौधों को भी बारिश का पानी से बचाएं। यहाँ पर भी सेम कंडीशन है, अगर आपके पास जगह नहीं है इसे सेमी शेड में रखने का, जहाँ पर शेड लगा हो वहाँ पे शिफ्ट करने का, तो सेम कंडीशन है, मिट्टी पूरी अच्छी तरीके से प्लांटर में भर दीजिए ताकि प्लांटर हटाना भी ना पड़े, पौधे हटाना भी ना पड़े और प्लांट आपके पास सालों साल यूं ही चलता रहे। और अगला फ्लावरिंग प्लांट है ये है बोगनविला। बोगनविला बारिश के मौसम में भी भर भर के फ्लावरिंग करती हैं और इसे बिल्कुल आप बारिश के मौसम में रख सकती हैं। अगला फ्लावरिंग प्लांट है ये है मधुमालती। मधुमालती को भी आप बारिश का पानी इसे बहुत ही अच्छा लगता है और इस टाइम में इसकी फ्लावरिंग भी भर भर के होती है, क्योंकि इस इस टाइम में ना जैसे ही बारिश का मौसम स्टार्ट होता है, बारिश का पानी इसे मिलता है तो इसकी ग्रोथ दुगनी तेज़ी से हो जाती है। और अगला पौधा है ये नौरंग। नौरंग को भी बारिश का पानी बिल्कुल भी नुकसान नहीं करता है और इस टाइम पे तो इसकी बीज भी लगा दीजिए ना तो एक पौधे से बहुत सारे पौधे आपके तैयार हो जाएंगे। तो आप उसको भी ग्रो कर सकती हैं फटाफट से। अगर अभी तक आप ग्रो नहीं की हैं तो इसका बीज लगा दीजिए और आपके पास ढेर सारे पौधे, बहुत सारे पौधे तैयार हो जाएंगे। और अगला पौधा है ये है स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट वैसे तो कहता है कि मैं बस फ़िल्टर का पानी पीता हूँ, जैसे गर्मी हो सर्दी हो तो इसे आप फ़िल्टर का पानी दीजिए ना तो बहुत ही अच्छे से ग्रोथ करता है, लेकिन बारिश के पानी में भी ये पौधा बहुत ही खुश रहता है।
लेकिन सेम कंडीशन इसके लिए भी है कि इनके पौधों में नीचे ना बल्ब बना होता है और बल्ब को ज़्यादा पानी नहीं चाहिए क्योंकि ये पानी को होल्ड करता है और ज़्यादा पानी से ये पौधा ख़राब हो जाता है। तो कम पानी मिलेगा ना तो ये पौधा बहुत ही अच्छी से ग्रोथ करेगा और बारिश के मौसम में तो इसकी ग्रोथ वैसे ही दुगनी तिगुनी स्पीड से हो जाती है। और अगला पौधा है ये है जैस्मीन यानी चांदनी। चांदनी का पौधा भी आप बारिश के मौसम में यूं ही रख सकती हैं, जहाँ पे पौधा है आपका तो वहाँ पे रख सकती रख दीजिए। और इसको फुल सनलाइट भी चाहिए, जितनी ज़्यादा धूप मिलेगी उतनी ज़्यादा फ्लावरिंग करेंगी। तो इन पौधों को आप बारिश के मौसम में यूं ही खुला रख सकते हैं और इस तरह से पिंचिंग करते जाइए तो आपके पास बहुत सारी फ्लावरिंग करती जाएगी ये पौधा। और अगला परमानेंट प्लांट, बहुत ही हार्डी प्लांट, ये है सदाबहार यानी विनका। इसे भी आप पूरी बारिश के मौसम में खुले आसमान में रख सकती हैं, बहुत ही अच्छी से ग्रोथ करता है। बस फुल सनलाइट इसको चाहिए, जितनी ज़्यादा धूप मिलेगी उतनी ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग होगी। तो इस पौधे को भी आप बेहिचक रख सकते हैं। और अगला बहुत ही कॉस्टली प्लांट होता है ये एंथोरियम। एंथोरियम का प्लांट भी बारिश का पानी बर्दाश्त नहीं कर पाता है, क्योंकि इसे आप रखिए इंडोर, क्योंकि इंडोर में ये चलने वाला बहुत ही खूबसूरत पौधा होता है। और इन पौधों की केयर ज़रा सा भी आप कर लीजिएगा तो ये पौधे आपके पास कहीं भी नहीं जाने वाले, क्योंकि गर्मी को तो हम लोग रोक नहीं पाएंगे, बहुत अधिक गर्मी के कारण पौधे ख़राब होते गए हैं। लेकिन बारिश में तो हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। पौधे को उठाकर, प्लांटर को उठाकर इंडोर सेमी सीड या इस तरह से रख दीजिए और फंजीसाइड का रेगुलर स्प्रे कर दे करते रहिए। इससे पौधे हमेशा से बचे रहेंगे और आपके पौधे कभी भी ख़राब नहीं होंगे, ना ही ओवर वाटरिंग से और ना ही अंडर वाटरिंग से। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you friend, thanks for watching.